घड़ी कितनी भी मूल्यवान हो, किंतु समय को वो वश में नहीं कर सकती है। वैसे ही मनुष्य कितना भी बलवान हो, वह नियति को वश में नहीं कर सकता है। इसीलिए जब भी ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो जो कि हमारे नियंत्रण से बाहर हो, तब बहुत धैर्य के साथ इन स्थितियों का सामना करें और शांति के साथ इन स्थितियों को आकर जाने दें। जो व्यक्ति ऐसे समय में धैर्य रखता है वह अपने जीवन में बड़े नुकसान से बच जाता है और ये समय, ये स्थितियाँ उसे कुछ नया सिखा कर जाती है। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 5 मई रविवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। तो विक्रम संवत 2081 प्रारंभ हो चुका है। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि आज है, जो कि शाम पाँच बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि शाम सात बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। उसके बाद रेवती नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मीन राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। विषकुंभ योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से साय छः बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बुरा वक्त जीवन में कौन व्यक्ति पाना चाहता है? कौन चाहता है कि आपके जीवन में बुरा से बुरा वक्त आप देखें? अगर आप ये नहीं चाहते हैं तो आज मैं कुछ ऐसे उपाय लेकर आई हूँ जो कि बुरे वक्त को टालने में आपकी सहायता करेंगे। तो इन उपायों को जानने के लिए आपको वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहना है और साथ ही इन उपायों को अपने जीवन में अपनाना भी है। तो शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन खर्च की स्थितियों के प्रति आपको थोड़ा सा सतर्क कर रहा है, इसीलिए आपको थोड़ा सा सतर्क होकर ही चलना है। आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर चलें, किसी से भी आज के दिन उधार न लें। अपने कार्यों को सुचारू रूप से करें, सहकर्मियों के साथ तालमेल बनाकर चलें। आज के दिन किसी के साथ भी बहस या झगड़ा बिल्कुल भी ना करें। अधिकारी आप पर प्रसन्नचित्त तभी रहेंगे जब आप ईमानदारी के साथ अपने कार्यों को करेंगे। आज के दिन झूठे आरोप लग सकते हैं, तो थोड़ा सा सावधान रहें।
अपने घर के दक्षिण भाग में गुड़ की एक डली छोड़कर कहीं पर बाहर जाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए उत्तम लाभ की परिस्थितियां लेकर आएगा। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। घर में मेहमानों का तांता आज के दिन लग सकता है, जिससे घर का वातावरण बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। घर में चहल पहल के वातावरण के बीच में शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकते हैं। आज के दिन घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा भी बनेगी। प्रतिदिन किसी सफ़ेद गाय को कच्चे चावल खिलाएं, इससे धन की प्राप्ति होगी। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए काम को आगे बढ़ाने का है। अपने काम को रफ्तार देने के लिए आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से आपको अपने कार्यों को करना होगा। आज के दिन एक स्ट्रैटेजी परिवार के साथ बैठकर आने वाले भविष्य की जरूर बनाएं। इससे आपको सही सलाह भी अपने घर के बड़ों से प्राप्त होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन यात्राओं से आपको बचना चाहिए। जीवन साथी का साथ और सहयोग पूरा प्राप्त होगा। बुधवार के दिन खड़े हरे मूंग का किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपकी सभी दुविधाओं को दूर कर देगा। आज के दिन आप अपनी योग्यता अनुसार अपनी इच्छाओं को पूर्ण कर पाएंगे। आज के दिन आप सामाजिक मान सम्मान प्राप्त करेंगे। आउट ऑफ वे जाकर किसी व्यक्ति की सहायता से मानसिक शांति का अनुभव करेंगे। अपने घर के पश्चिम भाग में नियमित रूप से कबूतरों को ज्वार के दाने जरूर चुगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रह सकता है, परंतु यात्राओं में अपने सामान का विशेष रूप से ध्यान रखें। किसी भी अजनबी पर भरोसा करने से आज के दिन आपको बचना होगा। यदि कोई व्यक्ति आपके कान भरने के प्रयास करे तो अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल जरूर करें, वरना आप अपने अच्छे रिश्तों को भी दूरी में बदल देंगे।
नियमित रूप से तांबे के लोटे में जल भरकर अपने घर के पूर्व भाग में उस जल का छिड़काव कर उसे गीला करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार के विशेष और शुभ समाचार दिलवाएगा। वहीं आज के दिन पार्टनरशिप में अगर काम कर रहे हैं तो पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर विवाद उत्पन्न हो सकता है। थोड़ा सा विवादों से बचें और शांति और बातचीत से हर समस्या का हल निकालने का प्रयास करें। आज के दिन कुछ नए ऑफर आपको अपने काम को बढ़ाने के मिल सकते हैं। आज के दिन घर में बड़े भाई बहनों के आगमन से घर का माहौल बहुत ही हेल्दी रहेगा। नियमित रूप से अपने घर की उत्तर दिशा में हरी घास को गायों को खिलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन शत्रुओं और विरोधियों का सफाया हो जाएगा। आप अपनी बुद्धि और विवेक से सही निर्णय कर अपनी एक बड़ी समस्या का हल आज के दिन ढूंढ ही लेंगे। आपके घर के बड़ों का मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा और ननियाल से मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। तुला राशि के जातक शनिवार के दिन शनि मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन करियर को लेकर जो भी टेंशन है वो दूर हो जाएगी। संतान की तरफ से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। छात्र छात्राओं को पढ़ाई में मनवांछित परिणामों की भी प्राप्ति होगी। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ भी आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा। वृश्चिक राशि के जातकों को घर के आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्व कोने में जौ को लाल कपड़े में बांधकर रखना चाहिए। इससे घर में शुभता का वास होता है। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं धनु राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपकी आर्थिक समस्याओं को दूर करेगा। आज के दिन कोई शुभ समाचार आपको घर में मिलते हुए दिखाई देंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन के कार्यों को आज के दिन टालें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज के दिन किसान वर्ग को खेतीबाड़ी में विशेष लाभ की परिस्थितियां देखने को मिलेगी। विष्णु जी की नियमित रूप से पूजा करें और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। भाई बहन और कजन से आज के दिन मुलाकात आपकी पुरानी यादों को ताज़ा कर जाएगी। आज के दिन घर में मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण हेल्दी रहेगा। वहीं घर की महिलाओं को आज के दिन आप प्रसन्नचित करने का प्रयास करेंगे। आज के दिन आप अपनी हॉबी से रिलेटेड कार्यों से बड़ी सफलता हासिल करेंगे। मकर राशि के जातक अपने घर के पश्चिम दिशा में तुलसी का पौधा लगाकर उसे निरंतर सींचे। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ाएगा। आज के दिन घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। यदि आपके भाई बहन छोटे हैं और शादी योग्य हो चुके हैं तो उनके शादी सगाई जैसे न्योते आज के दिन आपको प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन शुभ कार्यों में किया गया इन्वेस्टमेंट आपके लिए लाभदायक परिस्थितियां उत्पन्न करेगा। वहीं आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कुंभ राशि के जातक घर के पश्चिम उत्तर दिशा या वायव्य कोण को स्वच्छ रखें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी खुद की राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन लेने से बचें। कोई भी कार्य कर रहे हैं तो आज के दिन कार्य में भी सोच समझ कर आपको आगे बढ़ना होगा। जल्दबाजी में कोई भी कार्य आज के दिन ना करें। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा। घर के पूर्वोत्तर दिशा में मंदिर बनाएं, लेकिन ध्यान रहे कि मंदिर और रसोई घर एक साथ ना हो। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। तो ये है पाँच मई रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्ण।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।